Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा टॉपिक है whataretheythinkingrightnow. इस वक्त आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। सो रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ, सब लोगों के लिए ये रीडिंग ओपन है और बिल्कुल timeless है। जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, शुरुआत में मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी फाइनल डेस्टिनेशन सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है, इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। सो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन है four of wands, option number two है the lovers, option number three है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। सो देख लीजिए, पहला ऑप्शन है ए टू आई, दूसरा ऑप्शन है जे टू are, तीसरा ऑप्शन है एस टू जेड। इन तीनों में जहाँ पर आपका या आपके पर्सन का नेम इनिशियल आता है उसी में आपकी रीडिंग है। आपने अपनी मर्ज़ी से सिलेक्शन करनी है कि आप अपने नेम इनिशियल से देखना चाहते हैं या अपने पार्टनर के। सो, तीनों के Time Stamps डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करती है वैसे आप सिलेक्शन कीजिएगा। मैं स्टार्ट करूंगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि ए टू आई सेलेक्ट किया है फोर ऑफ वॉन्ड्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं। सो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स देखेंगे। आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स क्या हैं? स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। उनकी ओवरऑल थॉट्स हमारे पास है hope number seventeen, seven plus one eight, number eight या सेवनटीन। अब जो सेवनटीन आने वाली है ये भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती है। सो, पहला कार्ड होप है। सो, शायद आपके पर्सन के दिल में या दिमाग में कहीं होप है या होप कहीं ना कहीं वो खो चुके हैं with this discontent and boredom. ये फोर ऑफ कप्स है। फिर है हमारे पास सोलर प्लेक्सस चाक्रा नंबर थ्री और फिर है हमारे पास अगेन नंबर एट और ये है emotional withdrawal. Bottom of the deck पर आप देखें कि हमारे पास अवेयरनेस का कार्ड है। सो ये बड़ी बैक एंड फोर्थ एनर्जी है, आपने देखा।
कि कहीं ना कहीं आपके पर्सन के जहन में होप है, कहीं वो बहुत ज़्यादा उनके जहन में उम्मीद है कि चीज़ें अच्छी हो जाएंगी, फिर एक लम्हे वो सैड हो जाते हैं, फिर एक लम्हे वो अपनी करेज गैदर करते हैं कि नई चीज़ें ठीक हो जाएंगी, मुझे कॉन्फिडेंट रहना चाहिए, मुझे पॉजिटिव सोचना चाहिए, फिर एक लम्हे वो डिटैच सा फील करते हैं, फिर एक लम्हे वो ये सोचते हैं कि नहीं होप ख़त्म हो चुकी है। सो I really feel कि आपके पर्सन अपने जहन में बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं, आगे पीछे हो रहा है उनका जहन, कभी अच्छा सोच रहे हैं फिर एकदम से नेगेटिव थॉट्स आ रही हैं, फिर अच्छा सोच रहे हैं फिर एकदम से नेगेटिव थॉट्स आ रही हैं। इसको मैं यहाँ रख देती हूँ बिकॉज़ हमें ये बॉटम ऑफ द डेक का कार्ड भी चाहिए है, awareness. So I do feel के आपके पर्सन कोशिश कर रहे हैं अपनी इंट्यूशन से कनेक्ट करने की, वो बहुत ज़्यादा इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि वो एक ओपन माइंड के साथ सोच सकें, विजडम के साथ सोच सकें, क्लियरली सोच सकें, समझ सकें आप लोगों की सिचुएशन को। और ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सेपरेशन में हों, बट कुछ लोग जिन्होंने ग्रुप वन सेलेक्ट किया है आप सेपरेशन में हो सकते हैं, और हो सकता है आपके पर्सन की ये जो बैक एंड फोर्थ सोच चल रही है इस वक्त, वो एक लम्हे ये सोचते होंगे कि वो आपसे बात करें, फिर अगले लम्हे वो ये सोचते होंगे नहीं कोई फ़ायदा नहीं है, शायद होप ख़त्म हो गई है, अब मुझे बात नहीं करनी चाहिए, शायद मेरे पर्सन को अब मुझ में कोई इंटरेस्ट नहीं है, यानी आपको, तो शायद मुझे अब उनसे दूर रहना चाहिए। सो आप लोगों के दरमियान इस वक्त एक इमोशनल डिस्टेंस है, चाहे आप लोगों की सेपरेशन हुई है, अगर आप लोग साथ हैं भी तो भी आप लोगों के दरमियान इमोशनल डिस्टेंस है, आप लोग इमोशनली कनेक्ट नहीं कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में, आपकी ज़्यादा बात नहीं चल रही है, और कुछ लोगों का बिल्कुल ही नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है। सो देखते हैं कि ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। सो नंबर एट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर थ्री, नंबर फोर, फिर आठ तारीख किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, फोर तो गुजर गई है, थ्री भी गुजर गई है, सो सेवनटीन, डेट सेवनटीन किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। सो, हमारे पास आ गया है strength card, Leo energy, the sun again Leo energy. हो सकता है आप स्पेसिफिकली किसी लियो से डील कर रहे हैं, बट ज़रूरी नहीं है। फिर है हमारे पास पेज ऑफ वॉन्ड्स। ओ वाओ, बहुत ज़्यादा फायर एनर्जी है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस तीनों ऐड कर लें आप। वन मोर कार्ड स्पिरिट, वो क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर के बारे में, वो मेरे व्यूअर के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, whataretheythinkingrightnow. सो मेरी कोशिश है कि रीडिंग शॉर्ट और सिंपल हो। हमारे पास है queen of swords. Definitely I feel कि आपके पर्सन आपसे डर रहे हैं। मुझे यही वाइब आ रही थी शुरू में भी, आपने कोई हेल्दी बाउंड्री सेट की है, आपने उनसे कुछ कहा है जिसकी वजह से वो बैक एंड फोर्थ हैं अपने जहन में, क्योंकि आपने बोला है कि ये काम अगर आप करेंगे तो फिर हम चलेंगे, वरना हम नहीं चलेंगे, अपना माइंड मेकअप करके आना मेरे पास, या फिर आपने उनको ब्लॉक कर दिया है, कुछ ऐसा भी हो सकता है।
बट मुझे स्पेसिफिकली आप लोगों के लिए ग्रुप वन ये सिचुएशन नज़र आ रही है कि आपने कोई हेल्दी बाउंड्री सेट की है, आपने अपने पर्सन से कुछ कहा है कि मुझे ये चाहिए या ये नहीं चाहिए है, और आपके पर्सन आप सोच रहे हैं कि वो आपको परस्यू करें या ना करें। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपनी, आपने अपना जो फोकस है वो चेंज कर लिया और इस वक्त आपके पर्सन का सारा फोकस आपके ऊपर है। I also feel कि आपके पर्सन की साइड पर थोड़ी सी थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जी है। यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आप ऐड कर लें और फिर लीब्रा, एक्वेरियस, ये स्टार साइंस और एरीज, लियो, सैजिटेरियस। लेकिन मैं हमेशा आपसे ही कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो, जैसा मैंने आपको बताया कि आपके जो पर्सन हैं वो क्या सोच रहे हैं, बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं अपनी थॉट्स में। सो, ये इंसान आपसे राब्ता करना भी चाहते हैं और फिर ये रुक जाते हैं because आपके पर्सन के जहन में फियर चल रहा है कि आप रिसेप्टिव होंगे या नहीं होंगे, आपका क्या रिएक्शन होगा। सो, इस वजह से ये इंसान अपनी थॉट्स में बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं। बट ये इंसान स्टिल आपसे बहुत प्यार करते हैं और जब आपके बारे में सोचते हैं तो उनके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है। इवन के जो आपने उनसे कहा, अगर आपने उन पर गुस्सा किया, वो उस बारे में भी नहीं सोच रहे हैं। जब आपके बारे में वो सोचते हैं तो उन्हें अच्छी चीज़ें याद आती हैं और कहीं ना कहीं आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि वो केयरलेस हैं, वो आपको फॉर ग्रांटेड लेते हैं और उनसे गलतियां होती हैं, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी समटाइम्स नहीं लेते हैं। वो ये सारी चीज़ें सोच रहे हैं कि उनके एंड से जो जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं इस रिलेशनशिप में वो उनको ठीक करना चाहते हैं और स्टेप बाय स्टेप ठीक करना चाहते हैं। वो ये जानते हैं कि उनके अंदर खामियां हैं, वो ये सोचते हैं कि मेरे अंदर बहुत ज़्यादा फ्लॉज हैं, बहुत सी कमियां हैं, आपने उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट किया, बट मे बी अब आपसे एक्सेप्ट नहीं हो रही हैं, कुछ चीज़ों के लिए आपके अंदर एक्सेप्टेंस नहीं आ रही है और आपके पर्सन ये सोच रहे हैं, इसलिए वो थोड़ा सा डाउन भी हो रहे हैं। ये जो बैक एंड फोर्थ एनर्जी है कि एकदम से होप आ जाती है कि नहीं, मेरे पर्सन ने मुझसे बहुत प्यार किया, मुझे बहुत एक्सेप्ट किया है, अभी भी उसने मुझे एक्सेप्ट कर लेना है अगर मैं उसके पास जाऊं। फिर एकदम से सैड हो जाते हैं कि लेकिन मुझ में तो बहुत खामियां हैं, अभी भी मैं वो इंसान नहीं हूं जो ये डिज़र्व करता है या करती है, यानी आप। तो फिर ये इंसान रुक जाते हैं आपसे कांटेक्ट करने से, अगर तो नो कांटेक्ट सिचुएशन है। अगर आप लोग कांटेक्ट में हैं भी तो ये इंसान कभी-कभी आपसे इमोशनली पीछे हट जाते हैं, दूर हो जाते हैं, because वो सैड हो जाते हैं कि वो आपके लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं। एंड समटाइम्स ये इंसान वैसे ही केयरलेस हो जाते हैं, इररिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं, तो आपको इन चीज़ों पर थोड़ा सा गुस्सा आता होगा या फ्रस्ट्रेशन हो जाती होगी। तो आपने कोई ना कोई यहाँ पर बाउंड्री सेट की है जिसके बारे में आपके पर्सन सोच रहे हैं। एंड I feel कि वो बहुत ज़्यादा अपने अपनी strength with the solar plexus chakra strength, the sun, बहुत कोशिश कर रहे हैं अपनी स्ट्रेंथ गैदर करने की कि वो आपसे बात करें। ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं। वाओ, चार कार्ड्स आ गए हैं, ये चारों हम रख लेंगे। इन वाले कार्ड्स का छोटा वाला वर्जन यूज़ कर रही हूँ मैं आज। तो हमारे पास है रीजनरेशन, ये है नंबर 46। फिर है हमारे पास message in a bottle, wow. So number 15 है। जैसा मैं आपसे कह रही थी, बात वही है कि ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। फिर है हमारे पास हैप्पी हैप्पी, सो आप उनकी हैप्पीनेस है, ऑब्वियसली वो यही सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा आ, सोचते हैं, फील करते हैं वो आपके लिए। वैसे तो हम उनकी थॉट्स देख रहे हैं, बहुत पॉजिटिव थॉट्स हैं, दे रियली फील कि वो ब्लेस्ड हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में आए हैं। नंबर 22, आ, ये नंबर्स देख लीजिए, हो सकता है आपकी एज हो 22, 26, 15, 46। आप में से कुछ लोगों का एज गैप भी हो सकता है, 5 साल 6 साल, बट ज़रूरी नहीं भी है। कुछ आ, ये स्पेसिफिक मैसेजेस थे। So with the regeneration I feel कि ये इंसान कुछ नया करना चाहते हैं, डिफरेंट तरह से बिहेव करना चाहते हैं। वो ये सोच रहे हैं कि मुझे चेंज होना चाहिए, यहाँ पर अब चेंज आना चाहिए, मुझे इस इंसान को बेहतर ट्रीट करना है जो ये इंसान डिज़र्व करता है या करती है, यानी आप। सो, ये इंसान इस वक्त ये सोच रहे हैं, प्लानिंग चल रही है उनके जहन में कि आपको खुश कैसे करना है। With the sun card, happy happy, page of pentacles, page of wands, ये बड़ी फ्रेश, बड़ी खूबसूरत एनर्जी है। सो ये इंसान बड़ा अच्छा सोच रहे हैं, आपको मनाने का सोच रहे हैं, चीज़ों को बेहतर करने का सोच रहे हैं। दे रियली फील कि ये एक ब्लेस्ड कनेक्शन है और वो इस कनेक्शन को ख़राब नहीं करने देना चाहते, ख़राब होने नहीं देना चाहते हैं अपनी केयरलेसनेस की वजह से या अपने किसी आ, कह लें कि इमेच्योरिटी की वजह से। सो आई रियली फील कि ये इंसान बस ये सोच रहे हैं कि हाँ मैं केयरलेस हूँ, मुझसे गलतियाँ होती हैं, मुझे अपने पर्सन के साथ ठीक से बिहेव करना चाहिए, मुझे उसके साथ अच्छे से रहना चाहिए, उसके लिए एफर्ट करनी चाहिए। वो यही सोच रहे हैं आपके लिए इस वक्त। सो, हमारे पास आ गया है get to know each other, learn to meet another's need for love. So they really want कि वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरा उतर सकें। ये नंबर 44 है, which is again number 8। So number 8 किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है और ये भी यहाँ पर भी 8 आया है हमारे पास, सन कार्ड भी 8 है। सो, ये इंसान जानना चाहते हैं आपको डीपर लेवल पर। कुछ लोगों के लिए ये नया कनेक्शन भी हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे जो जान रहे हैं अभी, एक दूसरे की अच्छाई बुराई चीज़ें सारी अभी रिवील हो रही हैं धीरे धीरे। बट ये इंसान आपको खुशी देना चाहते हैं और चाहते हैं कि वो आपकी एक्सपेक्टेशंस पर पूरा उतर सकें, वो आपको डिसअपॉइंट नहीं करना चाहते हैं अपनी मैच्योरिटी, केयरलेसनेस की वजह से। Speak the language of love, loving words have the power to change lives including your own. इसका नंबर 35 है, ये भी देख लीजिए किसी की एज हो सकती है। So speak the language of love, loving words की अगर हम यहाँ पर बात करें, ये इंसान अपना प्यार एक्सप्रेस करेंगे आपसे। वो यही सोच रहे हैं कि वो आपको कोई लविंग सा टेक्स्ट मैसेज करें, I love you, hey I miss you. हो सकता है इस तरह का कोई टेक्स्ट करने का वो सोच रहे हैं कि आप खुश हो जाएंगे इससे।
और आपके लिए बेसिकली वो एफर्ट करना चाहते हैं, आपको खुशी देना चाहते हैं। सो, इस पर यही लिखा हुआ है speak the language of love lovingly आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे फाइट नहीं करना चाहते, आपसे बहस नहीं करना चाहते। मुझे लिटरली ये लग रहा है कि ये इंसान ये सोच रहे हैं कि मैंने अब अपने पर्सन को मैसेज करना है और सिंपली ये कहना है। हो सकता है वो आपको ये बोलेंगे कि मैं अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करूँगा या करूँगी, I love you, I miss you और मुझसे नाराज़ मत हो। I really feel कि ये इंसान आपको ये कहने वाले हैं, ये इंसान आपसे ये कहने वाले हैं। सो, ये इंसान बस इस वक्त ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपसे बात करनी है, ये इंसान आपसे बात करने के बारे में सोच रहे हैं। सो, अब हम कुछ रैंडम मैसेजेस लेते हैं। फाइव मैसेजेस हम रैंडम मैसेजेस लेंगे। ओके, दो कार्ड्स आ गए। एक हमारे पास आ गया है मे बी, फिर हमारे पास आ गया है your situation demands patience. So आपकी सिचुएशन में पेशेंस की ज़रूरत है थोड़ी सी। फिर है हमारे पास लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, इसीलिए हमारे पास सोलर प्लेक्सस चाक्रा आया और फिर हमारे पास स्ट्रेंथ कार्ड भी आया। सो, आपके पर्सन के अंदर इस वक्त कॉन्फिडेंस उनका बड़ा शैटर हुआ हुआ है, कॉन्फिडेंस कम हुआ हुआ है बिकॉज वो जानते हैं कि उनकी मिस्टेक है, उनसे कोई मिस्टेक हुई है, इस वजह से भी कॉन्फिडेंस उनका थोड़ा सा कम हुआ हुआ है। थोड़ा आपके सामने वो आपसे डरते हैं थोड़ा सा, बिकॉज हो सकता है कि आप बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हैं और बड़ा लॉजिक होता है आपके पास चीज़ों के बारे में। फिर है हमारे पास don't trust them. So maybe आपको ऐसा लगता है कि मुझे इस इंसान के ऊपर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। You know the answer, आपको पता है, आपकी इंट्यूशन स्ट्रांग है, आप मच्योर हैं। This is about to end. Maybe आपको ऐसा लग रहा है कि ये कनेक्शन ख़त्म होने वाला है, बस ये ख़त्म हो चुका है, मुझे इस इंसान के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, मैंने इस पर कभी ट्रस्ट नहीं करना है। आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। लेटर्स और नंबर्स भी मैं ऐड दोबारा से करना शुरू करूँगी। सो, आप अपना येस एंड नो क्वेश्चन भी अपने जहन में रख लीजिए। सो, ये आपके पर्सन की भी थॉट्स हो सकती हैं। हो सकता है कि आ, आपके पर्सन, जैसा मैं कह रही हूँ ना कि वो अपने जहन में बैक एंड फोर्थ जा रहे हैं, तो वो शायद कभी-कभी ये भी सोच रहे हैं कि मे बी अब ये कनेक्शन हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है, मे बी अगर मैं उसको मैसेज करूँ तो वो मुझे कभी जवाब ना दे, मे बी उसने अब वाकई मेरे साथ नहीं रहना, उसने इरादा कर लिया है कि अब उसने मेरे साथ नहीं रहना है। सो, जब ऐसी थॉट उनके जहन में आती है तो उनका कॉन्फिडेंस एकदम से कम हो जाता है। बट फिर वो कोशिश करते हैं कि नहीं, मुझे करनी है बात, चाहे आखिर में जो भी हो, आप उन्हें रिजेक्ट करें जो भी हो, वो ये सोचते हैं कि नहीं, मैंने एक दफ़ा ट्राई करना है इससे बात करके। सो ये थॉट्स आपके पर्सन के जहन में इस वक्त चल रही हैं। सो अब हम आपका येस एंड नो क्वेश्चन देखते हैं। तो आज मैंने सोचा कि रीडिंग बहुत शॉर्ट और सिंपल हो। अगर आपको ये पैटर्न पसंद आया तो आपने मुझे ज़रूर बताना है, शॉर्ट एंड सिंपल।
सो, हमारे पास आंसर ओ गॉड मे बी आप देखें यहाँ पर भी मे बी आया है एंड then यहाँ पर भी मे बी सो जैसा मैंने कहा कि आपके पर्सन अभी इन थॉट्स के दरमियान में झूल रहे हैं। So it's a maybe situation के आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि मुझे जाना चाहिए, मुझे नहीं जाना चाहिए। सो ये दरमियान में आपकी एक सिचुएशन है। बट ये आपका आंसर I don't know आपने क्या क्वेश्चन किया था जिसका मे बी आंसर आया है। सो, यहाँ पर भी मे बी आया this is very interesting so ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप वन कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा पसंद आया मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि जे टू आर सेलेक्ट किया है द लवर्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है। और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं whataretheythinkingrightnow. So ये ग्लेयर जो आता था इसका मैंने सोल्यूशन निकाल लिया है। सबसे पहले हम आपके पर्सन की ओवरऑल थॉट्स देखेंगे। ओवरऑल आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, लेट्स सी उनकी ओवरऑल थॉट्स क्या हैं स्पिरिट। सो सबसे पहले हमारे पास है मटेरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी, इसका नंबर सिक्स है। ये नंबर्स भी आप देख लीजिएगा कैसे आपके साथ रेजोनेट करते हैं। आई रियली फील कि आपके पर्सन स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं, फाइनेंशियली ज़िंदगी में ग्रो करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस लेकर आना चाहते हैं। फिर है हमारे पास accelerated motion number eighteen. So I really feel कि ये फॉरवर्ड मूवमेंट है, पॉजिटिव मूवमेंट है और फिर ये बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन भी है बिकॉज ये एट ऑफ वॉन्ड्स है। और ये भी हो सकता है कि आपके पर्सन की कोई विश है, कुछ विश कर रहे हैं वो, नंबर टू इंटुइशन। और फिर हमारे पास third eye chakra number six. I really feel कि आपके पर्सन स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। सिक्स सिक्स किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। फिर इंटुइशन का कार्ड आना, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि जैसे आपके पर्सन के अंदर बहुत ज़्यादा विजडम आई है, बहुत ज़्यादा वाइजली सोच रहे हैं इस कनेक्शन के बारे में, शायद आपके बारे में। फिर है हमारे पास shadow. So with this shadow energy again, ये आपके पर्सन की सेल्फ uh, ग्रोथ की जर्नी है। आई रियली फील कि आपके पर्सन uh, बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट करने का उन्होंने टाइम लिया है, बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट कर रहे हैं सिचुएशन पर। आप लोगों के दरमियान हो सकता है कि कोई ऐसी सिचुएशन, कोई आर्ग्यूमेंट, कुछ ना कुछ है कि जिस पर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं भी है, हो सकता है कि आप लोग साथ हैं, रिलेशनशिप ठीक चल रहा है, आपके पर्सन सिर्फ ये सोच रहे हैं कि अब मुझे नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है इस रिलेशनशिप को, अब मुझे अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस लेकर आने हैं, क्योंकि ऐसे ही नहीं हम सिर्फ चल सकते हैं, अब इस कनेक्शन को एक नेक्स्ट लेवल पर पहुंचाने की ज़रूरत है, तो मुझ में क्या-क्या खामियां हैं जो मुझे दूर करनी चाहिए। हो सकता है आपके पर्सन ये चीज़ें सोच रहे हैं इस वक्त। सो नंबर एटीन, ये नंबर्स देख लीजिए आपसे कैसे मैच करते हैं। आई रियली फील कि आपके पर्सन स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में।
And with the third eye chakra बहुत ज़्यादा आपके पर्सन नॉलेज ले रहे हैं, I don't know, कुछ ना कुछ स्टडी कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं बेसिकली। I really feel कि आपके पर्सन का इस वक्त फोकस में भी ये है कि उनकी ज़िंदगी बेहतर हो, उनकी फाइनेंशियल सिचुएशन, फिर उनकी हेल्थ अच्छी हो, उनका लाइफस्टाइल अच्छा हो। मे बी ये इंसान इन चीज़ों पर फोकस कर रहे हैं इस प्रेजेंट टाइम में। सो देखते हैं ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। टैरो से हमारे पास क्या आता है, लेट्स सी स्पिरिट, वो क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर के बारे में, इस कनेक्शन के बारे में वो क्या सोच रहे हैं, whataretheythinking. Oh God, आप देखें ये थोड़ा थोड़ा मैच होता है ना हर्मिट से। ये आपके पर्सन की स्पिरिचुअल जर्नी, उनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है। And then we have the tower. You see, मैं आपसे पहले कह रही थी ये बात uh, कि मे बी आप लोगों के दरमियान कुछ हुआ है। एंड विद दिस टावर हो सकता है आप लोगों के दरमियान कोई टावर मोमेंट आया, कोई बहस हो गई या कुछ ना कुछ हुआ जिसके बाद आपके पर्सन हर्मिट मोड में गए हैं और इस हर्मिट मोड में ये इंसान बहुत स्पिरिचुअली ग्रो कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि ये आपके कोई एक्स हैं जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं और ये इंसान काफ़ी ज़्यादा इन्होंने लर्न किया है। आपका लॉस जब हुआ तो इन्होंने ग्रो किया स्पिरिचुअली। फिर फाइव ऑफ सोर्ड्स, यस, मैं आपसे यही बात कर रही थी कि आपकी कोई बहस हुई है। I feel ज़रूरी नहीं है कि सेपरेशन हुई हो, हो सकता है कि कोई बहस हुई, कोई फाइट हुई, आपके पर्सन को बड़ा डिफीटेड महसूस हो रहा है, बड़ा कन्फ्लिक्ट है उनके जहन में। आई ऑल्सो फील कि मे बी कुछ वर्ड्स उन्होंने या आपने ऐसे बोले जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दूसरा इंसान हर्ट हुआ। मे बी आपके पर्सन ने कोई गलत बात उनके मुंह से निकल गई, फिर आप दोनों के दरमियान बहुत सख्त किस्म की फ़ाइट हो गई। अब ये इंसान, इनको रियलाइज़ हो रहा है कि ओहो मुझे ऐसे नहीं कहना चाहिए था, उनको बड़ा बैड फील हो रहा है, गिल्ट ने उनको टेक ओवर किया हुआ है आपको लेकर, इस कनेक्शन को लेकर। सो इसलिए वो ये सोच रहे हैं कि मुझे बेहतर इंसान बनना चाहिए, मुझे इन चीज़ों को रिजॉल्व करना चाहिए। एस ऑफ कप्स, ये सेल्फ़ लव भी है, सेल्फ़ लव की भी जर्नी है आपके पर्सन की। And bottom of the deck पर थ्री ऑफ कप्स है, ये रिकन्सिलिएशन की वाइब भी है। तो यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पर वर्गो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है, अगर एनर्जी आपसे मैच करती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। सो, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा उनको गिल्ट है कोई, और उनको फील हो रहा है कि जैसे आ, उनकी हार हुई है, उनको बड़ा बहुत डिफीटेड महसूस हो रहा है। मैं इस ग्लेयर को ख़त्म करने की कोशिश कर रही हूँ बट मैं नाकाम हो रही हूँ। सो ओके, लीव इट।
ओके, सो, um, जैसा मैंने आपको कहा कि आपके पर्सन को कोई गिल्ट है, उन्होंने मे बी आपसे कुछ ऐसा कहा है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा टर्मोइल पैदा हुआ, बहुत ज़्यादा टेंशन पैदा हुई आप लोगों के दरमियान, एंग्जाइटी, लड़ाई, कुछ बड़ा ड्रामा क्रिएट हुआ है, फिर आप बहुत ज़्यादा रोए या वो बहुत ज़्यादा रोए, बट कुछ बहुत अनएक्सपेक्टेड एकदम से सडन, हो सकता है सडन किसी बात पर आपकी बात हुई, फिर वो बहस में कन्वर्ट हो गई और उसके बाद एकदम से उनके मुंह से कोई ऐसी बात निकल गई, सब कुछ एकदम हुआ कि पता भी नहीं चला, और फिर एकदम से आपने या तो उनको ब्लॉक कर दिया या उन्होंने कुछ आपसे ऐसा कह दिया कि आप नाराज़ हो गए और अब आप लोगों के दरमियान एक एक ब्लॉक पैदा हो गया है। कुछ लोगों की मुझे ये सिचुएशन लग रही है, बट हुआ कुछ बहुत सडन है, बहुत अनएक्सपेक्टेड, आप दोनों एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये होगा। सो अब इन इनकी ख्वाहिश है एक नए स्टार्ट की और आपसे फ्रेंडशिप की और चीज़ों को ठीक करने की आपके पर्सन की ख्वाहिश है। आपके पर्सन को ये भी फील हो रहा है कि ये डिवाइन लव था, ये डिवाइन ऑफ़र थी जो उन्होंने ठुकरा दी है अपनी मिस्टेक की वजह से। वो अब ये सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा विदिन जा रहे हैं, अब वो ये सोच रहे हैं कि मुझे बेहतर इंसान बनना चाहिए, मुझे ग्रो करना चाहिए, मुझे अपने ये ये इश्यूज़ रिजॉल्व करने चाहिए, मैंने इस खूबसूरत डिवाइन ऑफ़र को ठुकरा दिया, इस अपॉर्चुनिटी को ठुकरा दिया है, ये मेरी मिस्टेक है, मुझे ज़िंदगी भर इस बात का रिग्रेट रहेगा, गिल्ट रहेगा। मे बी आपके पर्सन ये सोच रहे हैं। लेट्स सी और क्या सोच रहे हैं, whataretheythinking. But I really feel कि ये इंसान बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं या अब बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो गए हैं जब से ये सारा कुछ हुआ है, या उनकी ये स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है। नो, हम इतने सारे कार्ड्स नहीं लेंगे, ये दो हम रख लेंगे और दो हम और ले लेंगे। अब आज मैं इस वाले डेक का ये छोटा वाला वर्जन यूज़ कर रही हूँ। So we have no peace like home, number fifty है, इसको हम यहाँ रख देते हैं। फिर है हमारे पास टू द सी नंबर सेवन, फिर है ऑर्फन्ड। मुझे सिर्फ चार कार्ड्स चाहिए थे लेकिन आप लोगों के लिए एक एक्स्ट्रा कार्ड भी आ गया है। We have fork in the road and come to the edge, number thirty six है और ये है नंबर थर्टीन। सो ये नंबर्स भी देख लीजिए साथ साथ। सो फाइव एंड फाइव, आपके पर्सन को लॉस फील हो रहा है आपका विद दिस फाइव फाइव, या वो ये सोच रहे हैं कि उन्होंने आपको डांट तो दिया या आर्ग्यूमेंट तो जीत लिया लेकिन आपको खो दिया, कुछ ऐसा भी हो सकती है सिचुएशन आप लोगों की। बट ये इंसान, जैसा मैं आपको कह रही थी ना कि गिल्ट में है, लॉस की एनर्जी है, वही फील यहाँ पर भी आ रही है। सो विद दिस ऑर्फन, कोई लिटरली ऑर्फन हो सकता है, हो सकता है आपके पर्सन ने अपनी मदर को या अपने फादर को खो दिया, मे बी वो अकेले रहते हैं, बिल्कुल अलोन हैं, लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत अकेलापन है, कुछ ऐसा भी हो सकता है। बट सिंपली ऑर्फन का मतलब ये भी हो सकता है कि आपके बिना वो लोनली फील कर रहे हैं, एम्प्टीनेस है उनकी ज़िंदगी, अधूरी सी महसूस होती है उन्हें, उन्हें लगता है कि उनकी ज़िंदगी में रौनक नहीं है, खुशी नहीं है, ट्रू हैप्पीनेस नहीं है, और ज़िंदगी उनकी बिल्कुल ऐसे है कि जैसे एक डार्क सी एक टनल है और उसमें वो जा रहे हैं और लॉस्ट हैं। तो वो अपने आप को भी कहीं खो चुके हैं और अपने आप को वो ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं इस डार्कनेस में। सो, आपके साथ वो थोड़ा लाइट में आए थे, होप आई थी उनकी ज़िंदगी में, बट आप अभी नहीं हैं तो उनको और ज़्यादा डार्कनेस फील हो रही है। एंड मे बी ये इंसान आपके पास, आपसे ऐसा फील होता है उन्हें कि वो आपसे बिलोंग करते हैं, वो आपसे दूर नहीं रहना चाहते हैं। <clears throat> No peace like home and to the sea, they really feel के वो आपके पास वापस आना चाहते हैं। दे फील लाइक होम जब वो आपके साथ होते हैं, बड़े कंफर्टेबल होते हैं। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, मेरा शुरू से गला बिल्कुल ख़राब नहीं हो रहा था। मे बी ये बातें ये इंसान आपसे कभी नहीं कह सकते हैं, कभी कहना नहीं चाहते हैं, बट उन वो ये सोचते हैं कि आपके साथ बहुत पीसफुल फील करते हैं और you are their home. But with this fork in the road उनको ऐसा लगता है कि रास्ते में रुकावटें हैं, हर्डल्स हैं, हम दोनों का यू नो एक होना में भी मुश्किल है, कुछ ऐसा भी हो सकता है, मे बी ये सोच रहे हैं आपके person. So with this come to the edge उनका बहुत दिल करता है कि वो आगे बढ़ें, वो रिस्क लें, वो बिना सोचे समझे आगे बढ़ें, वो ट्राई करें, वो चांस लें ज़िंदगी ज़िंदगी पर, प्यार पर, यू नो ये इंसान चाहते हैं कि आंखें बंद करके फेथ के साथ आगे चलें ज़िंदगी में, रिस्क लें, एक्सप्लोर करें, आगे बढ़ें, एक्सपीरियंस करें इस कनेक्शन को। बट मुझे ये भी फील होता है कि कोई फियर भी हो सकता है जिसकी वजह से ये इंसान आगे नहीं आते हैं या आगे बढ़ते नहीं हैं। सो, बड़ी मिक्स्ड सी अजीब सी थॉट्स हैं आपके पर्सन की। सो, जहाँ तक उनकी फीलिंग्स का ताल्लुक है, ये इंसान आपसे आई रियली फील के मतलब हमारे पास एस ऑफ कप्स आया है, प्यार करते हैं आपसे, but they really feel like ये एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी है। मे बी उनको ऐसा फील होता है उन्हें कि वो मिस कर चुके हैं इस अपॉर्चुनिटी को और उन्होंने मे बी गवा दिया है आपको, गिल्ट हो रहा है उन्हें किसी बात का। सो आई रियली फील कि ये आपके पर्सन की एक सेल्फ uh, लव की जर्नी है, ये आपकी भी सेल्फ लव की जर्नी हो सकती है जिस पर आप हैं, जिस पर आप लर्न कर रहे हैं, राइट right? आप लोग लर्न कर रहे हैं self love. It is very important कि आप अपने आप से पहले मोहब्बत करें, किसी भी और से मोहब्बत करने से पहले। सो मे बी आपके पर्सन का ये जो सेल्फ वर्थ का या सेल्फ इस्टीम का इशू था, लो सेल्फ इस्टीम का इशू था, उसकी वजह से आप लोगों के दरमियान प्रॉब्लम्स पैदा हुए क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स में थे किसी, तो फिर इस वजह से भी आप लोगों की फ़ाइट्स होती रहीं, कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है। सो, मुझे बस बेसिकली ये फील हो रहा है कि ये इंसान बेहतरी चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में। ओ God, the union of hearts, a love connection defies explanation.
The union of hearts, इसके ऊपर है नंबर 28, किसी की एज हो सकती है। This is a very beautiful card. So आपके पर्सन सोचते हैं कि जैसे आप रूटेड हैं उनके अंदर, जैसे आप रच बस गए हैं उनके अंदर। You see कि ये बहुत एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन नज़र आ रहा है इस, इस कार्ड के ऊपर। सो मे बी आपके पर्सन को ऐसा फील होता है कि it's a very deep connection. And then we have romance. So ये इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं दोबारा, they want to come forward. ये इंसान वापस आना चाहते हैं आपकी लाइफ में। सो, मुझे लगा कि मे बी ये इमेज हमें छुपा लेना चाहिए because community guidelines. So anyway, ये इंसान वापस आना चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में। वैसे ये okay, let's move on. Six cards हम और लेंगे। ये कुछ रैंडम मैसेजेस होंगे साथ आपके लिए, येस एंड नो क्वेश्चन होगा। आप अपना येस एंड नो क्वेश्चन अपने जहन में रख लीजिए और हम देखेंगे कि आपका आंसर क्या है। सो बेसिकली ये इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं, आपके साथ यूनियन चाहते हैं, स्टिल उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, आपकी परवाह है उन्हें अभी भी, जो भी सिचुएशन है आपकी। और ये इंसान बेहतर इंसान बनना चाहते हैं। अभी तो हमने शुरू किया ही नहीं। रिलीज़ योर एक्स आ गया, apologise to them. So maybe उनकी इंटुइशन उनसे कह रही है कि उन्हें आपसे अपोलोजाइज़ करना चाहिए। फिर हमारे पास टू क्लोज, आप अपने गोल के बहुत करीब हैं, क्लोज हैं। Give them love and care. So हो सकता है कि आपके पर्सन, अगर आपको फील होता है कि आपसे कोई गलती हुई है तो आप अपोलोजाइज़ कर लीजिएगा और उनको प्यार दें, उनको केयर दें, बिकॉज़ अगर वो ऑर्फन्ड हैं स्पेशली, अगर आपको पता है कि आपके पर्सन बहुत लोनली हैं और उनका थोड़ा मेंटली उनका समटाइम्स ये इशू रहता है कि इस ट्रॉमा, इस तकलीफ़ की वजह से वो कभी एंगर इशू उनका बन जाता है, तो फिर आप उन्हें प्यार दें, केयर दें। बहुत स्पेसिफिक मैसेज था। अ, वैसे आई डू फील कि उनकी इंटुइशन उनसे कह रही है कि वो आपको प्यार दें और आपसे अपोलोजाइज़ करें। You should wait for the right time. और मे बी वो किसी राइट टाइम का इंतज़ार कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि राइट टाइम आने पर वो आपसे बात करेंगे and this is not the end. So आपका कनेक्शन ख़त्म नहीं हुआ है। लेट्स स्टार्ट आपका yes and no question. So ये इंसान सोच रहे हैं कि maybe this is not the end, maybe मुझे अपोलोजाइज़ करना चाहिए अपने पर्सन से, वो मेरा इंतज़ार कर रहे हैं, यानी आप। सो ये चीज़ें आपके पर्सन इस वक्त सोच रहे हैं, बट यहाँ पर एक बड़ी डीप सेंस ऑफ बिलोंगिंग है। दे रियली फील कि वो आपसे बिलोंग करते हैं एंड दे रियली फील कि इस दुनिया में वो एक आउटसाइडर हैं, वो यहाँ किसी से बिलोंग नहीं करते सिवा आपके। आपके साथ उनका फीलिंग जो है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। ट्राई अगेन आ गया हमारे पास।
So let's see, let's try again. So ये इंसान आपसे प्यार करते हैं और इनका प्यार बहुत डीप है। मुझे ये भी महसूस हो रहा है कि ये इंसान एक्सप्रेस नहीं करते हैं बहुत ज़्यादा, ये बहुत डीप हैं, स्पेशली अगर उनकी लाइफ में ये ट्रॉमा है, अगर सिंगल पेरेंट के साथ बड़े हुए या माँ बाप में से कोई नहीं है, अकेले रहते हैं। So your answer is a definitely, it's a big yes. तो ये इंसान सैड रहते हैं और ये इंसान बहुत डीप हैं। फियर उनको ये हो सकता है कि मे बी जो भी चीज़ उन्हें पसंद होती है, जिससे उन्हें मोहब्बत होती है, वो खो जाता है। मे बी ये चीज़ उनके एक जहन में है। सो ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप टू। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस टू जेड सेलेक्ट किया था सिक्स ऑफ वॉन्ड्स के साथ, ये आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। What are they thinking right now. So ये ग्लेयर का हल मैंने थोड़ा सा निकालने की कोशिश की है। सो लेट्स सी, सबसे पहले हम देखेंगे उनकी ओवरऑल थॉट्स क्या हैं। ओवरऑल थॉट्स आपके पर्सन की क्या हैं। ओवरऑल थॉट्स सबसे पहले हमारे पास आ गया है बैलेंस नंबर अलेवन, उनकी ओवरऑल थॉट्स स्पिरिट। फिर है हमारे पास फर्टिलिटी नंबर थ्री और ये है एम्प्रेस कार्ड। फिर है हमारे पास heart chakra number four, one more card spirit. उनकी ओवरऑल थॉट्स क्या हैं। ये इंसान बहुत ज़्यादा इनके दिल में, इनके दिमाग में आपके लिए अप्रिसिएशन है, I feel. फिर हमारे पास emotional withdrawal, so they feel के मे बी आप उनको इग्नोर कर रहे हैं या उन्होंने आपको इग्नोर किया है, कुछ ऐसा किया है जो आप डिज़र्व नहीं करते थे। आप लोगों में मुझे डिस्टेंस नज़र आ रहा है इमोशनल। ये भी हो सकता है कि फ़िज़िकल डिस्टेंस हो, यानी आप लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो। मटेरियल एंड स्पिरिचुअल प्रॉस्पेरिटी, उससे भी नीचे हमारे पास डेस्टिनी का कार्ड है नंबर टेन। सो ये भी नंबर सिक्स है एंड आपने चूज़ किया है six of wands. So I feel कि मे बी आपके पर्सन आजकल बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, अपने गोल्स अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके कुछ गोल्स हैं। आ, आपके पर्सन में भी बैलेंस क्रिएट नहीं कर पा रहे थे, उन्होंने आपको हर्ट किया है। टाइम और अटेंशन का प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि आपके पर्सन में भी आजकल बहुत ज़्यादा फोकस्ड है अपने काम पर, I feel.
बहुत ज़्यादा अपनी ग्रोथ पर फोकस्ड हैं और उनकी लाइफ में कुछ चेंजेस चल रहे हैं जिसकी वजह से वो इमोशनली आपके लिए अवेलेबल नहीं है। ये भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर कोई सेपरेशन या लड़ाई की सिचुएशन हो। आई जस्ट फील कि वो हार्मनी और बैलेंस नहीं क्रिएट कर पा रहे हैं इस कनेक्शन में, अपनी पर्सनल लाइफ में, वर्क में और आप में। तो इस सारी सिचुएशन में आप हर्ट हुए हैं। दे फील के उन्होंने आपको हर्ट किया है, दे नो कि उन्होंने आपको हर्ट किया है। लेट्स सी ये इंसान और क्या सोच रहे हैं। सो, आप उनके लिए ये एम्प्रेस हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल। हमारे पास है king of swords. Yes, they feel कि उन्होंने आपको हर्ट किया है, उन्होंने आपका दिल तोड़ा है, वो आपके साथ कोल्ड बिहेव कर रहे हैं बड़े टाइम से। लेट्स सी। फिर है ace of pentacles, seven of cups. Wow, ace of sword, no, ace of wands and ace of cups. Wow, three aces. So ये तो बहुत एक स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है, इस नई शुरुआत का इंडिकेशन है। स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग पावरफुल एनर्जी है। सो, यहाँ पर है Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Pisces, Cancer, Scorpio, सारे स्टार साइंस हैं। बॉटम ऑफ द डेक पर we have the lovers. So with the lovers obviously ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं। आई फील कि यहाँ पर म्यूचुअल फीलिंग्स हैं, रिलेशनशिप है। जो पाइल थ्री आप लोगों के लिए मुझे स्पेसिफिक सिचुएशन नज़र आ रही है वो टाइम और अटेंशन के हवाले से है कि मे बी ये इंसान टाइम अटेंशन मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, बट आई रियली फील कि इस कनेक्शन में स्पार्क, पैशन, सारी चीज़ें रिन्यू हो रही हैं। आई रियली फील कि कुछ नया होने जा रहा है इस कनेक्शन में। ये इंसान फिर से you know क्रिएट करना चाहते हैं बैलेंस, जो पहले शुरुआत में चीज़ें थीं जो आपके लिए कर रहे थे, एफर्ट शुरुआत में कर रहे थे, स्टेबिलिटी थी, एक सिक्योरिटी फील हो रही थी, एक एक एक्साइटमेंट थी कनेक्शन में जो कहीं खो गई थी, और जो भी स्पार्क इस कनेक्शन का खो गया था वो इसको वापस लेकर आना चाहते हैं। ये इंसान इनकी नज़र में, अगर आप लोगों की सेपरेशन चल रही है, इनकी नज़र में आपकी सेपरेशन नहीं हुई है, ये टेम्परेरी सिचुएशन है, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। आई रियली फील कि इंसान बहुत होपफुल हैं आप दोनों के फ्यूचर को लेकर, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक हैं ये इंसान, और बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं और कर लेंगे। आई फील हार्मनी क्रिएट कर लेंगे। Go the distance, number forty seven. So अगर आप लोगों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस है, ये इंसान बहुत जल्दी ट्रैवल करने वाले हैं, आपकी कंट्री में, आपकी सिटी में आने का सोच रहे हैं। वो ये सोच रहे हैं कि वो आपके लिए एक्स्ट्रा माइल जाएंगे, वो आपके लिए एफर्ट डालेंगे, वो नहीं रुकेंगे। अगर आपको लग रहा है कि वो अब कोई एफर्ट नहीं करेंगे, वो आपके लिए एफर्ट करेंगे। And with this go the distance, इस, इसका, इसका कुछ टाइम से भी ताल्लुक है कि राइट टाइम आने पर ये इंसान सारी चीज़ें करेंगे आपके लिए, वो ये सोच रहे हैं।
सो इस वक्त मुझे लग रहा है कि ये इतनी खूबसूरत पॉजिटिव एनर्जी है, मुझे सेपरेशन नज़र नहीं आ रही। I just feel कि आप ज़रा हर्ट हुए हैं कि वो टाइम और अटेंशन मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं। मैं इस कार्ड का छोटा वाला वर्जन यूज़ कर रही हूँ आज, इस डेक का। So let's see what more, three more cards. इसमें से हमें तीन और कार्ड चाहिए कि ये इंसान हैप्पी हैप्पी। सो यस, वो आपको खुश करने के लिए एफर्ट करेंगे, इसका सिंपली ये मतलब है। नंबर ट्वेंटी सिक्स है। सो रियली फील के वो ये सोच रहे हैं, सॉरी, कि वो आपके लिए एफर्ट करेंगे, एक्शन लेंगे जिससे आपको खुशी होगी। वो कुछ ऐसा करना चाह रहे हैं कि जिससे आपको खुशी हो। वो हील करना चाहते हैं आपके दिल को, उन्होंने हर्ट किया है आपको, इसीलिए हमारे पास हार्ट चाक्रा का कार्ड आया था। सो, हमारे पास आ गया है no peace like home. So ये वाली जो रीडिंग है ये मिली जुली है ग्रुप वन और ग्रुप टू से, इसमें दोनों की वाइब्स हैं। और फिर हमारे पास fork in the road. Bottom of the deck पर हमारे पास है द ट्राइब नंबर एट, ये भी एट है। ओके, इसने आना है हमारे पास, इसका मतलब ये है। सो इसको हम यहाँ रख लेते हैं। So I feel with the tribe भी और ये no peace like home, they really feel कि आप उनके पर्सन हैं, आपके साथ कंपेटेबिलिटी है, आप उनका परफेक्ट मैच हैं। ये इंसान ये सोच रहे हैं। ये जो फोर्क इन द रोड यहाँ पर आया है, इसका सिंपली मतलब ये हो सकता है कि अगर आप लोगों में लॉन्ग डिस्टेंस है तो आपके पर्सन ये सोचते रहते हैं अक्सर कि ये एक हमारे दरमियान बड़ा चैलेंज है, काश हम दोनों करीब करीब रहते होते तो हमारे लिए इतना बड़ा चैलेंज ना होता, काश हमारा सेम होती कंट्री या सिटी तो हमारे दरमियान इतना प्रॉब्लम्स ना क्रिएट होते, क्योंकि अगर डिस्टेंस है आप लोगों के दरमियान तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, उनको बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है मे बी आप तक आने के लिए, आपसे मिलने के लिए, तो फिर आपकी जब फाइट्स भी होती होंगी तो वो बहुत चैलेंजिंग हो जाता होगा आपके लिए, बिकॉज लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शंस बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होते हैं, राइट। सो आई फील ये तो सेपरेट मैसेज था लॉन्ग डिस्टेंस वालों के लिए, बाकियों के लिए कलेक्टिव के लिए जिनका डिस्टेंस नहीं है, आई जस्ट फील के कुछ हर्डल्स हैं रास्ते में, रुकावटें हैं जर्नी में आप लोगों की, और वो कुछ और इन्फ्लुएंस है, एक्सटर्नल चीज़ें हैं जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके पर्सन की फीलिंग्स का और उनकी इंटेंशंस का। तो ये इंसान आपसे प्यार करते हैं, सीरियस हैं इस कनेक्शन को लेकर बहुत ज़्यादा। मुझे कोई उनकी एनर्जी में नेगेटिविटी या कुछ बुरा नज़र नहीं आया है। I just feel के कुछ और चीज़ें हैं, टाइम है, वर्क है, फैमिली है जो वो मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, और इसीलिए शुरुआत ही बैलेंस के कार्ड से हुई थी कि ये इंसान ये सोच रहे हैं कि मुझे बैलेंस और हारमोनी लेकर आनी है, मुझे बैलेंस लेकर आना है सिचुएशन में, ये आपके पर्सन सोच रहे हैं। लेट्स सी आपके पर्सन और क्या सोच रहे हैं, whataretheythinking.
What are they thinking right now? क्या सोच रहे हैं? सो मे बी इंसान आपको कोई ऑफ़र देना चाहते हैं और डिफरेंट आइडियाज़ हैं उनके जहन में कि चलो ऐसे करते हैं या ऐसे करते हैं, मिल के करूं, कॉल पे करूं, क्या करूं, तो कुछ ना कुछ स्ट्रेटेजाइज कर रहे हैं, कोई प्लानिंग कर रहे हैं ये इंसान इस वक्त। ओवरऑल बहुत मुझे ये वाली आप जो पाइल है ये बहुत पॉजिटिव है बाकी दो पाइल्स से। ओके, दो कार्ड्स आ गए हमारे पास। सो ये है have faith, trust your faith in this situation. इसका नंबर ट्वेल्व है। सो ये इंसान पूरा फेथ रखने की कोशिश कर रहे हैं, पॉजिटिव सोच रहे हैं, and then actions speak loudly, express your love through actions. Wow. So मैं यही सोच रही थी कि ये इंसान, मैं आपको भी बात भी यही कर रही थी कि ये इंसान कोई एक्शन लेना चाहते हैं। ये इंसान सोच रहे हैं कि मुझे अब कुछ करना है, अपने एक्शन से इस इंसान को खुश करना है, यानी आपको, और मुझे इसको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, मुझे साबित करना है अपने एक्शन से। हो सकता है ये इंसान कोई आपको गिफ्ट दें, हो सकता है ये आपसे मिलने को कहें, हो सकता है आपको डिनर पर ले जाने को कहें, कुछ बहुत स्वीट आपके लिए कोई एक्शन, कोई एफर्ट ऐसी करेंगे ये इंसान कि आपको बहुत अच्छा फील होगा। मे बी आप में से किसी का बर्थडे आने वाला है और उस पर वो आपको फ्लावर्स दें या बलून्स दें, आपको बहुत खुशी होगी, लेकिन वो अपना प्यार एक्सप्रेस करेंगे अपने एक्शंस के थ्रू। और जैसा मैंने कहा, with this have faith, trust your faith in this situation, in this situation कि ये इंसान ऑब्वियसली, जैसा मैं पहले कह रही थी कि बहुत पॉजिटिव है आप लोगों के फ्यूचर को लेकर, इस कनेक्शन को लेकर बहुत उनकी अप्रोच ऑप्टिमिस्टिक है। सिर्फ मसला यहाँ पर टाइम और अटेंशन का हो रहा था। तो ये इंसान आपको टाइम देंगे, उनके एक्शन से आपको पता चलेगा कि दे लव you और वो चीज़ों को चाहते हैं कि चीज़ें वर्क करें आप लोगों के दरमियान। सो आपके पर्सन की एफर्ट बेसिकली आपको नज़र आएगी। अब अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं। आप अपने क्वेश्चन को अपने जहन में रखिएगा, ये अक्सर ही ना प्रॉब्लम करता है, इसको सेंटर में करना पड़ता है। अभी पहले दो पाइल्स में ये बिल्कुल ठीक था, I don't know इसको अब अब ये क्या हो गया है। So please bear with me. Okay, so साथ हम कुछ रैंडम मैसेजेस लेंगे, फाइव रैंडम मैसेजेस इसमें से, ज़रूरी नहीं कि ये मैच करें बट कर भी सकते हैं। सो, पहले हम शुरू कर लेते हैं आपका yes and no question. So देखते हैं कुछ रैंडम मैसेजेस। ओके, आपका आंसर आया है definitely it's a big yes. कितने आ गए हमारे पास? Okay, four, one more, one more card, one. Okay, So don't let them go, उनको जाने ना दें, कीप मूविंग फॉरवर्ड। सिंगल, आप में से कोई सिंगल हो सकता है, हो सकता है कि आपका ब्रेकअप हुआ हुआ है, आप सिंगल हैं इस वक्त। फिर है complicated, so it's a complicated situation maybe maybe दूसरों की नज़र में आप सिंगल हैं बट छुप कर आपका ये कनेक्शन है, आप चाहते हैं कि अब ये ऑफिशियल हो जाए कनेक्शन, इस वजह से भी आपने सिक्स ऑफ वॉन्ड्स जो सेलेक्ट किया अंदर नो, बट आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि no this is not the right time, अभी हमने कनेक्शन को सबके सामने नहीं, ऑफिशियल नहीं करना है, कीप मूविंग फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं कनेक्शन में, राइट टाइम आने पर हम सबको बता देंगे। तो कुछ कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो सकती है, ये देख लीजिए कैसे कार्ड्स आपसे मैच करते हैं, ये बहुत रैंडम मैसेजेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ मैच करें। सो मे बी आपके पर्सन की इंटुइशन, उनका दिल, उनका दिमाग ये कह रहा है कि आपको वो जाने ना दें, वो आपको जाने नहीं देंगे और वो सिंगल नहीं होना चाहते हैं, मे बी वो अकेले नहीं रहना चाहते हैं, वो आपके साथ बंधे रहना चाहते हैं, ये भी हो सकता है। जिनकी सेपरेशन चल रही है ये उनके लिए भी मैसेज है। सो सेपरेशन अगर नहीं भी चल रही है स्टिल ये इंसान आपके लिए कोई एफर्ट डालने का सोच रहे हैं, जो हमने रीडिंग में देखा है। सो ये आपकी रीडिंग थी ग्रुप थ्री। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो जाते जाते मेरी हमेशा आपके लिए दुआ होती है कि आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.